अच्छी कवीता पड़ी है बजा दो ताली दो लोग जा रहे हैं पर बगवान सबका ध्यान रखता दो उल्टे भी आगे आओ बाओ जी आओ स्वागत है बहुत आप आनंदगरवाल जी आगए हमारे बाओ जी भी आगए मैं उनको बच्पन से जानता हूं हाला कि मुझे यह बुलाया है तसर आये हैं प्रणाम करते हैं कि बार जोड़दार तालियां बजा दो सर के लिए इस टेम जो आते हैं अक्सर मुख्यतिती होते हैं इस टेम के करीब जो आते हैं मैं आपको मुख्यतिती समझ के राम-राम करता हूं और इनके साथ एक और आये थे ना बाओ जी और यहां आजा तो यह फोटोग्राफर बाई साफ वही बनता जिसे बचपर में दूसरों के घर में तांक धाक करने के आदा तो यह बड़े ओके फोटोग्राफर बन जाते हैं बड़ी आहे लेकिन मस्त आदमी है कुल मिलाके बड़े टोपी वोपी लगा अजय बैठ जा ना अब भूला चुनाव लड़ूगा अब चुनाव मत लड़े बड़े टिग तू बेठ जया अपना कवीता कर ले यह इस में दो पैसे का दंदा नहीं मैं चुनाव लड़ूगा मा फिर बोला सत्ता मेरे आत में सोब दो अलाद बदल दूगा मना कुछ ना बदले जावा यह है भाई साबआ यह सत्ता मेरे आतन शोब दो अलाद बदल दो कड़के अलाद बदल ले तब लेंगे यह वाई स्ब यह बात होती है राजेश भाई एक मस्तादिमी है कोई दिक्क्त नहीं है अभी मंच पर आकर जूट पर जूट बोलेंगे आपसे मां अंतराष्टे कवी हूँ मैं यहां बने बताया था ना भी बित्तर बरतन मांचे था मैं लंडन गया मैं पैरिस गया बाओ जी यह कित्ते नी गये हैं यह उरे पड़े रहे हैं और कीमती समय कोई निकाड़ के आगे खाली पड़े थे सारे के सारे यह मंच से जूट आपको बगताने के लिए बूले इतने बड़े कवी बुलाए हैं अंतराष्टे कवी हैं अपन पर इनंच से बड़ी-बात यह करेंगे इसका ब्याह हो अ profits कि एक गंटे तक शादी की पहली रात अपनी पत्णी से एक शब्द नहीं बोल सका या आदमी जोब आएगा मंच पर एक गंटे तक एक शब्द नहीं बोल सका एक गंटे बाद बोला तेरा नाम के है वह भी छटी हुई धिरों तक की बोली काड़ पे के तरी बुआ का नाम नहीं घरा क्या है तालिया एक बार जोड़दार बजाओ मैं बुलाना चाहता हूँ हमारे भाई बड़े भाई राजे शेतन जी जो मुझे मंच तक लेकर आए और आज वो मेरे जिंदकी में आए तो मैंने बहुत तरक्की कर ली और वो नहीं होते तो मैं और तरक्की करता हूँ इसलिए तालिय आप सबको होली की बहुत शुपकामने देता हूँ संख्या कुछ कम है लेकिन इससे फर्क इसलिए नहीं पड़ता कि गुरुद्वारे में जब शब्द कीरतन आरंब होता है तो भक्तजन दोचार ही होते हैं पर जब कड़ा परशाद का समय होता है तो गुरुद्वारा ख खचा कच भरा होता है आखरी तक यहां एक कुर्सी भी नहीं बचे कि मुझे भरोसा है यह भंडारे का देश है अगर केजरी वाल चुनावी भंडारे पे जीता है वेचारा भारत में यदि स्रडक पर भंडारा लगा दिया जाए तो वहां भी BMW रूप जाती है दो पूरी खाई ली जाए तो अच्छा है मैं आप सबको नमन करता हूं मुझे केवल दस मिनट का समय अजिला गरवन से ने दिया है और संचादर में वह 15 मिनट का समय खुग ले रहा है तो मैं दस मिनट में मेरा गला ही गर्म होता है मैं बोलूं तो क्या बोलूं पर यह मेरा परिवार है मुझे परिवार में आके अच्छा लगता है आप सब बहुत भगेशाली हैं कि आपका मनुष्य के रूप में जन्म हुआ 84 लाख योनियों में भटके थे तब मनुष्य बने तब भगेशाली हैं और भगेशाली वह भारत में पैदा हुए अच्छा कहीं भी हो सकते थे आपके हाथ में थोड़े था चीन में भी पैदा हो सकते थे फिर कैरोना आपके साथ होता अब भगेशाली वह भारत में पैद कि जय कभी सुना कि पाकिस्तान अंकल की जय संभव नहीं है सारी दुनिया बोलती है भारत माता की जय हूँ ता भागेशालिये भारत में पैदा हुए है और भागेशालिये अगरवाल समाज में पैदा हुए है यह चोटी बात नहीं है अपने आप में इसमें क्या खास, कोई मेरे से बोला है, इसमें क्या खास, मैंने का बहुत खास है, बहुत बताओ, मैंने का सोचो एक बिनिट के लिए, भारत में अगरवाल समाज अगर नहीं होता, तो मेरा भारत कैसा होता, सोचो, कैसा होता, मैंने का मंदिर होते, धरमशालाइं होती, अगरवाल समाज नहीं होता है, इंकम टेक्स डिबार्टमेंट होता, जा बात, जी एस्टी होता, आपके लिए मैं तारीफ कर रहा हूं, आप तालिय भी नहीं बजा रहे, क्या बात है, मुझे शादी के भी मंत्र आते हैं, और मृत्यू के भी आते हैं, नहीं भूल जाता हू कौन सा मंत्र कहां सुनाना है, फिर चक्कर अमत बढ़ जाना आप लो, तो तालिय भजा के मेरा समत्र के दरिया, वा राजिश भाई, वा ताप भग्य शालिय आपके आपका अगरवाल समाज में जन्व हुआ, और भग्य शालिय दिल्ली में पैदा हुए, आप पिहार में तो गुजरात में कुट रहे होते, यह आपका भग्य अच्छा आप दिल्ली में पैदा हुए, और अच्छी भग्य की बात यह है कि आज आप यहाँ होली के कवी समेलन में उपस्थित हैं, यह भी आपका भग्य है, और इस बड़े कारिकरम में राजेश चेतन जैसे महान क सब्सक्रावी को आप सुन रहे हैं, यह नास है बस, यह पीछे से जुरूर बोलेगा, मुझे गंशाम अगरवाल की दो लेने याद आगे मैं अनिल अगरवंसी के चरणों में रखता हूं, दर्दे चरण में जड़ादे मने, आख की कवीता मेरे चरण में टेक के हैं, यह दिये ही हैं जो रात को जलते हैं, सुनना, यह दिये ही हैं जो रात को जलते हैं, वरना जलने वाले तो दिन रात ही जलते हैं, क्या बात है, वा राजिस भाई, समय बहुत थोड़ा है, इसलिए कि कवीता सुना देता हूं आप लोगों को मैं, और एक ताजा कवीता सुनाता बात बात में बात बनाना उनके बसकी बात नहीं। घर के लोगों को समझाना उनके बसकी बात नहीं। कि वाँ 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 राजिश भाई वाँ क्या बात है वाँ बहुत अच्छे उनके वश्की बात मेरी बात को समझतो रहे ना आप लोग तो मुझे तालियों से सुचित कर दिया कर रहा हम समझ गए हैं समझ कि लिए यह लंदन पारे हैं अब चार माला है और आएगी पांपा कि बहुत सारे काम करते हो मेरा आपसे बहुत पुराना परिचय है आप भगेशाली हो कि विनोद मित्तल के जैसा आपका प्रेजिडेंट है क्या बात है वाँ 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 दो लाग का है को टाइम एक संत है एक बाबा है यह निर्मल बाबा नहीं है यह राम रहीम नहीं है ये सच्चे संत्य है, तालिया बजाए इनके लिए दे, क्या कहने, वाह, कांगरेस की कुर्सी छोड़ी फिर कुर्सी पर आ बैठी, पर सत्ता की कुर्सी पना, उनके बस की बात नहीं, लगा टोपियां मस्जिद दरगा घूम रहे सारे नेता, लगा टोपियां मस्जिद दरगा, ये साहिन बाकी आपने देखी है, लगा टोपियां मस्जिद दरगा घूम रहे सारे नेता, फिर तालियां चाहिएगी सबकी, लगा टोपियां मस्जिद दरगा घूम रहे सारे नेता, मोधी को टोपी पहना ना, कि वाज़कान पुर्सी में फिट कि मुफलर वाले थी थी अरी वाटकर कुरशी में फिट के आई अभी तीन हो रहे हैं तो वह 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 कितनी रहा गही एख वह दो रहा है इतने इतने्य से मिले दें कि आम पर यह हैं पांस वाली आनंद लीजिए फ्री बाट कर कुर्सी में फिट हो गए मफलर वाले जी यह केजरीवाल मेरे गाउं के हैं भिवानी के जहां-जहां मैंने बता है केजरीवाल मेरे गाउं का लोगों ने मुझे कुटा मैं कई बार पिट चुका हूं सतिंदरा नाला हो रहा है कोई बाद नहीं मेरे कुण सा भरत पड़ रहा है मस्ती लीजिएगा आनंद लीजिएगा फ्री बाट कर कुर्सी में फिट हो गए मफलर वाले जी पॉलूशन को दूर भगाना उनके बसकी बात नहीं और जात पात का हाथी लेकर हाथ हिलाना आता है उस हाथी पर दिल्ली आना उनके बसकी बात नहीं और बोलना चाहां तो बंग सेरनी छीची करती गली गली में घूम रही मैं बंगाल ले जा रहा हूं आपको बंग सेरनी चीछी करती गली-गली में घूम रही मोटा भाई से बचपाना उनके बसकी बात नहीं क्या कहने राजिश भाई बहुत अच्छे वाँ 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 उनके बसकी बात नहीं और बोलना चाहता रूपया पिटता देख देख कर सीता मा शर्मिंदा है निर्मल सीता रमन की बात कर रहा हूं फिर सुनियेगा रूपया पिटता देख देख कर सीता मा शर्मिंदा है इकनोमी को ठीक बनाना उनके बसकी बात नहीं क्या कहने राजिश भाई बसकी बात नहीं और C.A.E. पर हमला करके साहिन बात बनाते हो और जो हालत आप ने टीवी पर पाकिस्तान की हिंदू को देखी है वो एक बर तालिया बजा के आप समर्थल करना C.A.E. का जो मैं बोलने जा रहा हूं C.A.A. पर हमला करके साहिन बात बनाते हो पीडित हिंदु को अपनाना उनके बस की बात नहीं समय कम है एक आखरी की ढ़ाई मिनट की कविता पढ़के अनिल अगरवंसी को माइक दे देता हूँ बस ढ़ाई मिनट और लूँगा मोदी साब बहुत अच्छे नेता है कले परदान मंत्री वो थे जो बेचारे बोलते ही नहीं थे दूसरे ये भाई साब आए चुपी नहीं होते दिल की बात, मन की बात फेफडे की बात, गुर्दे की बात टेलिविजन की बात, रेडियो बिपिन भाई साड़ा दन बोलते रहते है अचा मैंने विचार के आप मोदी साब इतना क्यों बोलते हैं तो ध्यान में आज इसके घर में लुगाई नहीं होती ना उसको बिचारे को मन की बात रेडियो पर आकर करने पड़ते है तो मोदी साब रेडियो पर मन की बात करते है चेतन जी माइक्रोफोन पर मन की बात करते है अब आप मेरे मन की बात सुनिएगा और मैं छोटे छोटे परियोग करूँगा आपको अच्छे लगेंगे मेरा साथ दीजिएगा एक पर सब बेढ जाईए बोजन शुरू कर दिया गया आप लोगों ने सब लोगों बोजन ने शुरू होगा तो लोग उधर क्यों जा रहे हैं सब इदरा जाईए सब इदरा जाईए वो खड़े वे भिलनी के बेरों को खाओ देश भक्ती हो जाती है साथ चाहिएगा समर्थन यह CA का हला नहीं है मोधी ने पहले नोट बंदी की थी और अपरेल में नस बंदी की त्यारी है यह हला उसके लिए है बात समझाओ और कुछ नहीं है तो राजेश चेतन बोलना चाहते हैं मेरा साथ देना मिलकर एक साथ दस दस बच्चे पैदा करना अब तो प्यारे बंद करो छोटा सा परिवार बनाओ देश मक्ती हो जाती है क्या बात है वाह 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 देश मक्ती हो जाती है कोई फरक नहीं पढ़ता है बेटी हो या बेटा हो कोई फरक नहीं पढ़ता है अनले गरवन सी ने बहुत अच्छी बात कही हिंदू समाज में भी एक प्राबलम थी अन्तिम संसकार बेटा ही करेगा कपाल क्रिया बेटा ही कर सकता है ये एक मिथक था हिंदू समाज के मन में इसके लिए कई बार दो बेटियां, तीन बेटियां, चार बेटियां के सर फोड़ने वाला पैदा होना चाहिए लेकिन अच्छी बात यह है कि आजकल हिंदू समाज ने बेटियों को भी अधिकार दे रहे हैं कि वो भी अन्तिम संसकार करें ये अच्छी बात है सारा जीवन बेटों से जब डरना है सत्ता बेटों को ही दे कर मरना है और संसकार जब बेटी भी कर सकती है तब काहे को बेटे बेटे करना है काहे को बेटे बेटे करना है कोई फरक नहीं बढ़ता है बेटी हो या बेटा हो बेटी को भी खूब पढ़ाओ बोलो भाई देश भक्ती हो जाती है पानी के भंडार है सीमित थोड़ा थोड़ा खर्च करो और ये पंक्ति कल सुबे से आपके उप्योग में आएगी पानी के भंडार है सीमित थोड़ा थोड़ा खर्च करो दो लोटे से अगर नहाओ देश भक्ती हो जाती है और रोज रोज चुनाव नहीं अब होंगे अपने भारत में एक साथ चुनाव कराओ देश भक्ती हो जाती है और आखरी की दो पंक्ते मुझे विदाई देना फिर कभी बात करूंगा लंबी आपसे कभी मोका मिलेगा तो होंगे आप भले विरोधी होंगे आप भले विरोधी पर ये देश हमारा है होंगे आप भले विरोधी पर ये देश हमारा है मिलकर सारे द देश चलाओ, देश बक्ती हो जाती है